अब्रिवान स्वागत है आपका मेरी रस्मरी रस्वय में और स्वागत है मेरी YouTube चैनल पे कपूर SS2 में हमारा यह कघ आपका की हमारा थांड बीट कांटी सर्शोमा लें आपकारेगा नापका है तो और सवागत है को हम इसको आपकंड़ कर ज्याएं ज्युक्रूंड करने क्ट मैं तो जहिं गमत लिवन की कघ हमें शर्शोमा आपका कमरेघए और कर शांतल ले फ्याकति में लिवन यह अद्रक लसन हरी मिर्श घजज़ अधे खची हल्दी और कि इन इस अद्रक लसन पर और जो हमने चॉप करना डखा आप मैं मैंने सबस्काचर पीस हूं गों मिर्टीमिर्णार कच्ची हल्दी लिए मैंने कच्ची हल्दी आजकल बहुत मार्पिट में मिल रही है तो मैं इसका यूज भर पूर करती हूं क्योंकि जब तक जो चीज मिलती है उसका फैदा उठाना चाहिए और यह वेट लॉस्ट भी करती है इम्यून सिस्टम भी बढ़ाती है और स्टॉं अगर हम इसको आज करते है तो इससे डबल लगेगा और अभी वहारा टम लगेगा अगम अच्छ प्राइज देगा अग्जे आज अगे तो प्राइए प्सक्तॉं हो गया है तड़के के लिए हम दिश में डालिया जीरा और यह जो शॉप प्रने है बोडा लिया और दूस कि तरफ को रहा है हमारा चतल कैसल के तो हम दूसरा मसाला प्याद करते हैं टमाटर वाला ओके पांद है पढ़िए यह घुपरा हो रहा है और इसे राम से होने भी जिए एटिक के पीस लेंगे और थोड़ा सा इसमें डाल रएंगे मसाला वो भी साथ साथ लेगे स्वाज़ा देख लेने हैं, आप देख लेजिए, आपका पिकना स्वाद है उसी साथ पे कोई भी मटन मसाला- चिकन मसाला कुछ भीले सकते हैं, थोड़ा सा घ्रेवर के लिए एक बना देते हैं चटनी प्यार हमारे हो चुक है लाल अब हम डालेंगे यह जो में मसाला पूसा था अब इसको बूलेंगे अच्छे से थी कि अब हमने इसमें कोई भी सुखा मसाला नहीं डालना बस डालना है तो स्वाद रुसार नमक तो अब बूस्ता शुक्त अब और जितनी हमें ग्रेवी चाहिए अगर आप सुखर ना जाते सुखर भी बना सकते हैं क्योंकि कठल को अब तो अब यह कठल जो हमारा फ्राइब हो गया है इसको हम डालेंगे लिच में अड़ करेंगे स्वाद मुसार पानी डालेंगे अब 10 मिनित के लिए इसको ढख देते हैं मसाले अच्छे से इसमें रसमस जाएं और हमारा कठल कठल है बिलकुल मतन जैसा है हो गे है 5-11 मिनट आप देखते हैं हम 100 शेखल में मटन की कुड़ भुण कोके तो जो मुटन खाते हैं किसी कारण मच छोड़ देते हैं को होती है कि आ मेरे को मुटन कहना है तो वह आधो । खाते हैं और बहुत स्वाद भी आता है और हेल्दी भी है तो अब हमारा कठल हो गया है है अब हम इसको सजा देते है यह यह दनिये के साथ तो चाहरा तर आप द तो मैं उतना ही डालती हो जिसमें सब्जी अच्छे से बन जाए मसाले अच्छे से बुन जाए वाइल ज्यादा खाना भी ठीक नहीं है यूज करो खाने में और प्राथा में देशी खी यह है टिप हमारा तो जी आपको कठल की सब्जी हमारी कैसी लगी जरूर बताना कमेंट कफल यही है अप्रिशेट के जिए ताकि हम और अच्छे से वीडियो बनाई यूटूब पे अच्छा जाए आपका प्यार चाहिए खाना तो सबको मिलता है प्यार किसी को मिलता है तो हमें प्यार की सब पजरूत है तो जी अपने प्यार को बढ़साएं कपूर ऐसे तन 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 ठीके जी मेरी तेस्टी कठा की सब्ची